हेलो दोस्तों स्वागत एक बाग फिर आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पीएस क्लासिस पर तो दोस्तों आज किस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे सुरात करते हैं वीडियो लेचर की स्टेंज जैसे कि आप इसकी पर देख पा रहे होंगे कि मैंने एक अन्ता केंदित एक कोष्टी का अर्था तो वोडी सेंटर उनिट सेल आपको इसकी पर बना रखा है इसको आप कैसे समझेंगे कि एक पार्टिकल जो होता है एक पार्टि एक पार्टिकल जोगा दो ना तो फेस पर होगा ना किसी इसकी इस पर होगा हो ना किसी इस पर होगा को अ ऐसी कोश्टे को कौम बच्व हम क्या बोलते हैं बात सब्सक्राइब को चलिए आगे समझाते हैं अब देखिए स्टेंड निकालने के लिए पहले हमें टार्गेट हमारा यह रहता है कि इसकी एज में और इसके पार्टिकल से ठीक है इसके रेडियस में क्या रिलेशन होता है ठीक है तो चलिए पहले हम लिए इसकी कोश्टिक आपकी जो कोर कि लंबाई है इसमें और परमाणों की यह आप अब ब्लाइब हो सकते हैं उनकी रेडियस में क्या रिलेशन होता है ठीक है और पार्टिकल की रेडियस में रिलेशन हम दिखांगे चलिए तो यहां से यह मै मैंने तक किनारा है इसकी आप लोग को ठीक है इसी प्रकार आपका क्या होगा वह आपका क्या क्योंगता होगा गया बराबर होती है यह करना है है इस एक को इसे मिलाई इस अपलोग को एक ड्रैइंगल ट्रींगल तेमनों को मिलेगा कि यारी आपने देका कि हमने एक को बच्चे किसे मिला दिया एक समय आप लोगो को नहींद इसको एसे गए इक आपका राइट अंतर आनों तो पहले लोग को ठीक है तो पहले हम पहले पहले करेंगे का रहां प्र में फर में लगा लें लगा लें चैक है तो चलिए देगे घ्रेख जीगल टू दाएगा बच्छों एने कण का स्कॉर को था अधार का स्कॉर अधार कितना बच्छों a-b-a-b-a-sqo फिर क्या आपका बच्चों लंब आपका बच्चों लिए आपका क्या जिए तो इसकोर आगे इसका बढ़ा इसका बढ़ाए गर तो तूपर आगे लिए तो यह आप देखवाने यहां से लेकर सी तक यह कितना गया रूड तू ए आ गया तू आ अच्छा अब अगर मैं इस एक अगर में दी से मिलाता हूं तो देखिए यहां से यहां पर यहां से समझें बच्चो वह रखना यह कहां से इसके सेंटर से पार्टिकल उसी के लाइन यहां से पास होके जा रही है तो यहां पर ट्रेंगल बना ए यहां सी और टी एक प्रेंगल एवना एसी दी एसीडी उमिद करता में आपको सम्झेंब आरे होगी जिसका यह राइट यह रही है तो तरवुज आप देखें एसी डी में यह जो आपका एडी यह जो आपका एडिये क्या बच्छों आपका है क्या बच्छों कर तो चलिए करेंगे लगा तो अगर इसके अंदम पाइदोकत पर में पाइदोकत पर में जिसे हमने एक की तो यह पता चल गया ठीक है आपको यह वाली बदर पर लगए सब्सक्राइब है क्या दना श्रीकाइब यह उसका इसका देखाएगा इसका इसका क्या नगा भॉच्शे प्रफिस चल रहा है तो यह इडी इस इकल टू कितना आएगा रूड ठी और यह आजाएगा पाशन में आ लोगो तो अगर हम डायग्राम में देखें तो एडी कितना है ठीक है अगर हम इस पैरिकल की रेडियस के साफ़ा कर देखें तो एडी कि वैली कितनी है चलिए मैं इसको में दाइडाम थोग सा बनादेता हूं माली यह तेक है एपका और पूइंट यानि ए यह इज पॉइंट यह इसको समझें देखें बास्मारी तो यह पार्टिकल है रियल मंगर इसको अगर आप वो जूम करके देखो तो यह कुछ इस टाइक है इसके सेंट्र वाला तो यहां से आप देखें अगर आप देखें वाली यह पॉइंट है तो इसकी रिडियस यह आपका बिलाकर कर ट्राइंगल यह वाला फॉरी इस पर गोला है ठीक है तो पूरे डाइमेटर यह जाएगा यानि यह आरी हो जाएगा और यह बाला तो कि अधिक बच्छों कितना हो रहा है यह पर समझाएता हूं इसको देखो फॉर आर के बारा बच्छों एक आर दो बार तीन और चाचार पूरी वैल्यू कालेट हो जाएगी बसम्हारी आपको और आपका स्पेरिकल इस पेर है इसका पू इस डिस आ रही है चलो मैं थोड़ा इसको यह से कल लेता हूं इस जगे शञासे कितना आ गया जिए चित्र सारा बसक्राइब कितना पर आ रहा है थीक है अब आपको यह वैली वैली घॉल भी है तो दोनों समीक्रों को और देखें तो लिख सकते हैं बच्छों बूड ठी cry एक बच्छों सकते हैं तो यह रेडियस में और इसकी साइड में और इसके पार्टिकल उसके रिडिशन होता है बस समरें आप लोगो ठीक है अच्छा अब देखिए पैके का पिसंजी का फार्मॉन लागा देजिए काली चाली देखिए ढाब तो थोड़ा सा लिख लेते हैं देखिए देके इसर्ची में ऒज़ि लेते माना कोश्टिका की त्रजिया कितनी मांनी हमने और और कितनी मसी मानी मना अब कोश्टिका कि कि पिरतीएक पिरती एक भुजा की packaging कि लंबाई कि पितनी पिर्थी यह पार्टिकल की तरज्या पिर्थी एक को गोले की तरज्या के निवच्छों कि चलिए इसको साफ कर देता हूं यह आपको समझ में आगए मैंने कैसे से क्लिवेट किया तो इस्टेंट है प्रतियक गोले तरज्या कितनी बच्छों और है बस समरी आप लोग को ठीक है दिखाया लगे पैकिंग इफिसेंसी पैकिंग इफिसेंसी कैसे निकाला क्या होता है है परसंटेज में निकाल लंगे इस्टेंड फाइफ होता आपका जैड जैड क्या होता को स्टिका में कुल परमाणू की संक्या ठीक है और एक परमाणू का अएतन परमाणू वदी कि गोला का तो गोले का आएतन चार वटा तीन तो बट्टे का तीन मैंने निचे लिग द किनारा यानि यह मुझे क्यों करना पड़ेगा यानि एक जब क्यूब करूंगा तो यह हो जाएगा और समय आप लोगों को प्रोंसा आगे सो कर लेते हैं चली में नीचे लिए लिए चीज़को स्टेंड यह बनेंगा पैकिंग एफिसेंसी प्लवेट करेंगे हैं जैड़ कितना होगा उसको समय है यह जो इसे कौर्णर पर पार्टिकल होते हैं अपना कितना भाग को तक दान करते हैं इदा को यह पहले भी बता रहा है बताया कई तो एक पार्टिकल है तो आट किसे रहे गा तो यह से कैंसल आट हो जाएगा बच्चो तो जाड़ जाएगा एक तो यहां तो यहां पर जो जैट की वाली कितनी बच्चो वह कैसे लेका लिए मैं आपको बता दी ठीक है अच्छा लगाईए फार्मुला जैड़ वरावन बच्चे कितना हो जाएगा फॉर अपाउन ठीक है और यह पाई और आर का क्यूब ठीक है वार समय रहे है फॉर अपन ठीज़ क्यूब करना पड़ेगा क्योंकि एक क्यूब करके यह वैल्यू आजाएगी ठीक है बात समरी आप लोग को आगे इसको सौल पर हैं तो बच्छे यह आएगा पैकिंग इपिसेंसी इस इकल्टू आजाएगा बच्छे चार दूने कितना हो जाएगा बच्छे आठ पाई आ कि आपका यह आजाएगा ठीक है और यह आपका बच्छे कितना जाएगा रूट तीन रूट तीन रूट तीन हो जाएगा पाई हंड्रेट आजाएगा मित करता मेरे अपको समझ में आ गई होगी हैं सरूट तीन को बच्छे हम कैंसल कर देंगे ठीक है तो यह पैकिंग इफिसेंसी आएगा पी इस इकल्टू आएगा बच्छों और यहां देगी आर का क्यूब सार्का क्यूब को काट लेजिए ठीक है आट से अब लोगो था यहां से नीचे का बच्छे का एट टाइम कर जाएगा और यह बच्छा पर उट्टिन ऊपर पहुंच जाएगा तो यह बाट आट ही आ गया ठीक है आट क्यूब सार्क्यूब कैंसलों क्या पाई आपका शेम यह रखा है यह अपन में न बटे का बटा है तो यह उपर पहुंच जाएगा इसको जो आएगी पैकिंग एपिसेंसी को यान इस वेल्ट को तो कितना आएगा लगवागों कितना आएगा 68 परसेंट आएगा तो बटे के अंदर पैकिंग एफिसेंसी कितने होती परसेंट होती है बस समय आप लोग को ठीक है अच्छा बोईट की अगर बात करें तो बोईट कितना होगा इसके अंदर हंड्रेट में 68 घटाएंगे तो बोईट है बच्छो यानि कितना आएगा बच्छो आएगा आएगा थार्टी टू परसेंट कितना आएगा बच्छो बत्रीट परसेंट आएगो इस्टेंट टीक है